हमसे हमेशा जुड़ी रहने के लिए हमें सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं बैंक से मेडिकल पर दवाई लेने गई तो उससे अपनी थैली में रुपए नहीं मिले बैंक में चोरी की ये घटना सीसी टीवी कैमरे में कैथ हो गई बुज़र महिला के बैंक में रुपए चोरी होने की सूचना मिले पर बैंक मैनेजर ने मोकल सर चौकी पुलिस को फोन किया पुलिस ने बैंक में पहुच का सीसी टीवी फुटेज देखी और उसके आधार पर लड़की की तलाश शुरू कर दी है दरसल दो दिन की चुटी के बाद सूमबार को मोकल सर एसपी आई बैंक में भीड जाता थी रमनिया ने वासी वृत विद्वा महिला सती देवी राजपरोही दुपेर में बैंक में अपने पेंशन एवं नरेगा के जमार रुपे निकालने आई थी महिला ने बैंक के कैश काउंटर से 20,000 रुपे निकाल कर कपड़े की थैली में रख दिये थे इस दौरान एक लड़की सलवार कुर्ता पहने ब्लैक चुन्नी लगा कर महिला के पास आती है और शातिर तरीके से थैली से 20,000 रुपे चुरा कर बैंक से निकल जाती है बुज़र महिला बैंक से निकल कर मेडिकल दुकान पर दवानिया लेती है दवाई के रुपे देने के लिए थैली में हाट डाला तो रुपे नहीं मिले इसके बाद महिला ने वापस बैंक पहुँच कर बैंक मैनेजर से बात की उन्होंने बैंक मेले के सीसी टीवी कैमरे देखे तो वारदात का पता चला सुचना पर मोगल से चौकी इंचार्ज प्रलाद राम गोदारा एवं पूना अदाम ने मौके पर पहुँच कर बैंक सहित आसबास के सीसी टीवी फुटेज खंग नाले लेकिन अभी तक रुपए लेकर जाने वाली लड़की का कोई सुराग नहीं मिला हेट कॉंस्टेपल प्रलाद राम ने बताया कि सीसी टीवी में देख रही लड़की को ढूनने का प्रयास कर रहे है लड़की नाबालिक बताय जा रही है पेड़ित की तरफ से अभी तक कोई रिपॉर्ट नहीं दे गई है लरेगा में मजदूरी कर घर चलाती है बुसुर महिला रम्या निवासी रुद्ध महिला सती देवी विद्वा है महिला का बेटा 20 सालों से घर नहीं आया है उसे ठाकर राम में एक बाल के रिपॉर्ट